चलो कुछ मीठा हो जाए। हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन. कुछ मीठा खाने का मन हो रहा था तो सोचा क्यों ना खीर बनाई जाए। अब खीर भी चावल की तो खाने का बिल्कुल मन नहीं था, तो आज मैंने बनाई है लौकी की खीर। मुझे लगता है कि आप लोगों को भी ये पसंद आएगी, क्योंकि मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। तो चलिए देखते हैं कि इसे बनाना कैसे है। यहाँ पे मैंने आधा लीटर दूध ले लिया है और मैंने यहाँ पे 200 ग्राम लौकी ली थी। लौकी को मैंने अंदर से उसके सारे सीड रिमूव करके उसका एक्सेस वाटर भी निकाल दिया था, सारा पानी। उसके बाद ये इतनी ही निकल के आई है, आधी कटोरी के जितनी। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम ये जो हमारा ये दूध यहाँ पे रखा हुआ है, हमें इसे बॉईल करना है और लौकी जो हमारी है हमें इसे भून लेना है। तो हम दूध बॉईल करते हैं पहले। तो दूध बॉईल करने के लिए रख दिया है। लौकी को भूनने के लिए कढ़ाई में एक चम्मच Desi ghee डालेंगे। Desi ghee ही डालिएगा आप भी। अब इसमें हमारी कद्दू, ये देखिए जो तीन इलायची मैं दिखा रही हूँ ना, इसमें बाद में मैं इन इलायचियों का पाउडर भी डालूंगी, सिर्फ तीन इलायचियों का। तो यहाँ पे मैंने ये डाल दिया लौकी इसमें भूनने के लिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भूनने के लिए रख देंगे। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः मिनट ही लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ी सी ही भुनती है ये, क्योंकि हमने इसका सारा पानी भी निकाल लिया है और हमने इसका बीज भी नहीं डाले हैं, बीज भी सब निकाल लिए हैं। तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगी, अच्छे से भुन के रेडी हो जाएगी पाँच मिनट में ही। अब देखिए दूध भी बॉईल हो गया था, पाँच मिनट बाद मेरी लौकी भी भुन गई थी। अब मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है आपस में दूध के साथ और इसके दूध और लौकी को। अब इसे कंटिन्यूअसली हमें, मतलब कंटिन्यूअसली स्टर नहीं करेंगे, बीच बीच में चलाते रहना है, लेकिन इसका बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये नीचे तली पे चिपके ना। अच्छे से इसे बीच बीच में थोड़ी थोड़ी देर में चलाएंगे और 20 मिनट तक इसे मैं पकने के लिए छोड़ दूंगी लो मीडियम फ्लेम पे। अच्छे से ये कड़ कड़ के मिक्स हो जाए आपस में, गाढ़ी हो जाए। तो देखिए गाढ़ी हो गई है। अब मैं यहाँ पे चार चम्मच चीनी के डाल दूंगी और जो मैंने आपको पहले इलायची दिखाई थी ना, वो भी यहाँ पे उसका पाउडर भी मैंने बना के रख लिया था, उसके सारे दानों को निकाल के उसका पाउडर। यहाँ पे मैंने पाँच छह almonds और पाँच छह कैश्यू ऐड किए थे, जो मैंने पहले ही कट करके रख लिए थे। आप उसमें रेजिन्स भी ऐड कर सकते हैं। अब ये इलायची पाउडर भी मैंने ऐड कर लिया है। मेरे पास किशमिश आज नहीं थी तो मैंने ऐड नहीं की, आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। आप पिस्ता भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए अच्छे से इसे चला लेने के बाद आपकी ये खीर बिल्कुल रेडी है, रेडी टू सर्व है। अब हम इसे सर्विंग बोल में डाल देते हैं। तो इसे सर्व करने के लिए आप चाहें तो आप इसको गरम-गरम भी खा सकते हैं, ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे ठंडा करके फ्रिज में रख दीजिए और फिर खाइएगा, तो ये और ज़्यादा टेस्टी लगेगी, ये और ज़्यादा गाढ़ी भी हो जाएगी। अभी आपको दिख रही होगी पतली, पर ये बहुत गाढ़ी हो चुकी है। ठंडी करने के बाद ही हमने भी खाई थी, बहुत गाढ़ी हो गई थी, ये बहुत टेस्टी भी लगती है। अब बस इसे गार्निश कर देंगे चॉप्ड almonds और कैश्यू के साथ और ये रेडी टू सर्व है।
आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा and please subscribe to my channel. Please like this video. Thank you everyone. Bye bye.